भोजन मानव को निरोगी रखता है और साथ ही साथ इसकी अधिकता से मनुष्य रोगी भी बन सकता है। इसीलिए हिंदू धर्म में योग और आयुर्वेद के नियमों पर चलने के कुछ धार्मिक नियम बनाए गए हैं। सेहत से जुड़े सभी तत्वों को हमारे ऋषि मुनियों ने धर्म के नियमों से जोड़ दिया है। उन्होंने जहां उपवास के महत्व को बताया है, वहीं उन्होंने यह भी बताया है कि किस माह में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं, किस वार को क्या खाएं और किस नक्षत्र में खाना सबसे उत्तम माना गया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। जीवन में नियम और अनुशासन नहीं है तो जीवन घोर संकटों से घिर सकता है। नियम के बगैर धर्म अधूरा होता है। तो आइए जानते हैं कि क्या खाने से हम स्वस्थ बने रह सकते हैं और कौन सा परहेज करने से हम बीमारियों से बचे रह सकते हैं। लेकिन पहले वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। दोस्तों, एकादशी में सबसे महत्वपूर्ण होते हैं चावल। हमारे खाने में विशेष भूमिका निभाते हैं। अगर हम सिर्फ दाल चावल ही खा लें तो एक टाइम का पेट तो भर ही सकता है। कुछ लोगों को चावल इतने पसंद होते हैं कि वे खाने में दोनों टाइम चावल खाया करते हैं। लेकिन आपको चाहिए कि एकादशी पर चावल ना खाएं। विज्ञान के अनुसार चावल में जल तत्व की मात्रा अधिक होती है, जिससे डाइजेस्टिव सिस्टम पर असर पड़ता है। और आप सभी जानते हैं कि ग्रहों की दिशाएं बदलती रहती हैं और एकादशी के दिन जल तत्व अधिक होने से पेट की समस्याओं को निमंत्रण देने का काम करता है चावल। शास्त्रों और धर्म के अनुसार अगर आप देखें तो एक कथा के अनुसार माता के क्रोध से रक्षा करने के लिए महर्षि मेधा ने अपना देह त्याग किया था और उनका देह भूमि में समा गया था और कालांतर में वही अंश जौ और चावल के रूप में उत्पन्न हुए और जिस दिन उनकी देह भूमि में समाई उस दिन एकादशी ही थी। इसी कारण एकादशी पर चावल और जौ से बनी चीजों को खाने के लिए मनाही है। एकादशी के दिन लहसुन प्याज का सेवन करना भी अनुचित माना गया है। इसे गंधयुक्त और काम भाव को बढ़ाने वाला माना गया है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो ज्यादा मसालेदार भोजन करने से हमारे स्वास्थ्य पर इसका बुरा असर भी पड़ सकता है। इसके अलावा एकादशी एवं द्वादशी पर बैंगन खाना भी वर्जित है। इसी दिन सेम की सब्जी का सेवन करने वालों को संतान हानि हो सकती है। मांस मदिरा का सेवन करने वालों को नरक की यातनाएं झेलनी पड़ती हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि माह के अनुसार आप खानपान में सावधानियां बरतकर स्वस्थ रह सकते हैं।
तो सबसे पहले चैत्र माह, इस माह में गुड़ को खाना मना है। बैसाख माह में नया तेल लगाना मना है। जेठ माह में दोपहर में चलना मना है। आषाढ़ माह में पका बेल न खाना मना है। सावन माह में साग खाना मना है। भादो माह में दही खाना मना है। क्वार माह में करेला और कार्तिक माह में बैंगन और जीरा खाना मना है। माघ माह में मूली और धनिया का खाना मना है। तो फागुन माह में चना खाना मना है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो कर दीजिए लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करके बेल आइकन दबा लें ताकि ऐसी जानकारी वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।